आज मैंने यहाँ पर बनाई है सुपर से भी ज़्यादा सुपर हेल्दी ड्राई फ्रूट्स की energy bar. इसको आप बनाकर एक से दो महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, अपने बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं। अगर कभी मीठा खाने का मन करे तो इसको आप खा सकते हैं। ये बहुत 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 ज़्यादा हेल्दी होती है और सर्दियों के मौसम में तो इसको आप अपने घर में बनाकर स्टोर करके ज़रूर रखें। रेसिपी शुरू करने से पहले आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं, वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल बटन को भी दबा दीजिए, जिससे कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आप लोगों से मिस ना हो। तो चलिए साथ में मिलके आज की सुपर से भी ज़्यादा सुपर हेल्दी energy bar यानी कि dry fruits chikki को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे आधा कप बादाम और इनको कढ़ाई में डालेंगे और बादाम को हम पहले अच्छे से भूनेंगे। तो हम चलाते हुए बादाम को भून लेते हैं। ये जो बादाम है मैंने पूरे सेंगे लिए हैं, यानी कि इनके टुकड़े नहीं हैं, खड़े बादाम मैंने इस्तेमाल किए हैं। तीन मिनट हो गए हैं, जो बादाम है हमारे हल्के से भुन गए हैं। तो इसमें डालेंगे हम आधा कप कटा हुआ पिस्ता, आधा कप काजू टुकड़ों में कटा हुआ, एक चौथाई कप अखरोट। इनको भी हम यहाँ पर ऐसे ही चलाते हुए भून लेते हैं। इन सारे ड्राई फ्रूट्स को हम लगभग दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पे भूनेंगे। ध्यान रखेंगे कि हम यहाँ पर घी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। बिना घी के ही इन सारे ड्राई फ्रूट्स को हम भून लेंगे। काजू, अखरोट, पिस्ता और बादाम यहाँ पर हमारे भुन चुके हैं, तो इनको हम कढ़ाई से निकाल कर एक प्लेट में रख लेते हैं। कढ़ाई अभी गर्म है तो इसी गर्म कढ़ाई में हम डालेंगे ये आधा कप कद्दू वाले बीज। साथ ही साथ इसमें डालेंगे हम ये दो चम्मच सफ़ेद तिल, एक चम्मच काला वाला तिल और ये एक चौथाई कप भुनी हुई मूंगफली है, ये भी हम डाल देंगे और इन तीनों चीज़ों को लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे। ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं हमारे, ये भी अच्छे से भून चुके हैं, तो फ्लेम को हम बंद करेंगे और इनको भी हम उसी प्लेट में निकाल लेंगे जिसमें कि सारे ड्राई फ्रूट्स भून के रखे हुए हैं। अभी यहाँ पर ये जो कढ़ाई है ये गरम है, तो गरम कढ़ाई में हम डाल देते हैं 200 ग्राम टुकड़ों में कटा हुआ गुड़ और साथ ही साथ डालेंगे एक चौथाई कप पानी।
और गुड़ को अब हम यहाँ पर लो फ्लेम पे चलाते हुए मेल्ट करेंगे। गुड़ को अभी पिघलते पिघलते दो मिनट हुए हैं। आप देख सकते हैं इसके छोटे छोटे टुकड़े अभी यहाँ पर हैं। तो इसको हम हाई फ्लेम करके थोड़ा सा पूरी तरीके से पिघला लेते हैं। गुड़ यहाँ पर मेल्ट हो चुका है। अब हम लो फ्लेम करके गुड़ को अच्छे से पकाएँगे। तो इसको हमें तब तक पकाना है जब तक कि जो गुड़ है अच्छे से कुरकुरा ना हो जाए। यहाँ पर एक मिनट हो गया है गुड़ को उबलते उबलते। चलिए हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। चेक करने के लिए मैंने यहाँ पर कटोरी में पानी लिया है और पानी में गुड़ की थोड़ी सी ड्रॉप्स डालेंगे और थोड़ी देर हम ऐसे ही छोड़ देंगे। और साथ ही साथ मैं यहाँ पर गुड़ को चला भी रही हूँ, चलाना नहीं छोड़ रही हूँ। अभी यहाँ पर गुड़ लूज है, इसका मतलब है ये पका नहीं है। जब ये अच्छे से पक जाएगा तो एकदम कुरकुरा हो जाएगा। तो इसको हम फिर से और चलाएँगे और अच्छे से पकाएँगे। तो ऐसा ही हमें बीच बीच में गुड़ को चेक करते जाना है जब तक कि गुड़ अच्छे से कुरकुरा ना हो जाए। गुड़ को पकते पकते पूरे दस मिनट हो गए हैं। चलिए अब हम एक बार और चेक कर लेते हैं। मैंने बीच में दो तीन बार इसको चेक किया है और साथ ही साथ लगातार चलाते ज़रूर रहना है, नहीं तो गुड़ जल जाएगा और जो चिक्की है उसका टेस्ट खराब हो जाएगा। ये जो गुड़ है हमारा, ये कुरकुरा हो गया है। ये देखिए, अब मैं इसमें डालूँगी एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और फटाफट से मिलाऊँगी और गैस को बंद कर दूँगी। सोडा डालने के बाद आप देख सकते हैं गुड़ का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं भुने हुए ड्राई फ्रूट्स। गैस मैंने यहाँ पर बंद कर दी है। बंद करके ही इन सारी चीज़ों को गुड़ में हमें मिलाना है। और सारे ड्राई फ्रूट्स को हमें गुड़ में अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेना है। मिक्स होने के बाद चलिए इसको हम फैला लेते हैं। मिक्सचर को फैलाने के लिए मैंने यहाँ पर ये प्लेट को पहले से ही ग्रीस करके रखा है। ग्रीस की हुई ट्रे में हमें सारे मिक्सचर को डाल देना है और इसको हमें पूरी प्लेट में अच्छे से फैलाना है। और इसको अभी हमें हल्का सा ठंडा करना है। जैसे ही ये मिक्सचर हल्का ठंडा हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें चाकू की मदद से कट लगाएँगे। इसको पूरा ठंडा नहीं करेंगे। ये यहाँ पर हमने जो चिक्की का मिक्सचर फैलाया हुआ था, ये हल्का सा ठंडा हो गया है। तो अब हम इसमें ऐसे कट लगा देते हैं, जिससे कि जब ये ठंडी हो तो कट की जगह से ही आसानी से निकल आए। कट लगाने के बाद अब हम इसको करेंगे पूरी तरीके से रूम टेम्परेचर पे ठंडा।
यहाँ पर हमारी जो energy bar है ये ठंडी हो गई है, तो इसको हमें प्लेट से बाहर निकालना है। तो प्लेट को ऐसे दबा देना है और इसको पलटते हुए हमें उठा लेना है। देखिए कितनी आसानी से निकल आई है और एकदम परफेक्ट energy bar बनके तैयार हुई है। इसको मैं तोड़ के रखूँगी, जहाँ से हमने कट लगाया था उसी जगह से ही ये टूट जाएगी। ये देखिए बहुत ज़्यादा ये कुरकुरी बनी है। मैं आपको इसका साउंड भी सुना देती हूँ। ये देखिए, तो आप भी एक बार इस energy bar को अपने घर में बनाकर स्टोर करके ज़रूर रखें। अपने बच्चों को, परिवार के घर के लोगों को इसको ज़रूर खिलाएं। आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं। मिलेंगे आपके साथ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।